हेलो ऑल। इस लेक्चर में हम एक Reasoning का टॉपिक करेंगे, Direction Sense Test. ठीक है, ये Reasoning का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और जब भी आप Direction Sense Test करते हो तो आपको एक चीज क्या करनी है, सबसे ऊपर आपको डायरेक्शंस बना लेनी है। तो, तो डायरेक्शंस कैसे बनाओगे, देखो ये ऐसे, ये हो गई North, ये हो गई South, ये हो गई West और ये हो गई East. ठीक है, और South और East के बीच में क्या हुई, South East. और इधर ये हो गई North East. ठीक है, और ये हो गई North West और ये हो गई South West. ठीक है, तो इस तरीके से आप बना लोगे डायरेक्शंस। उसके बाद इस तरह के क्वेश्चंस को करोगे तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, अब क्वेश्चन क्या है, A boy goes to south direction. तो एक लड़का जो है South direction में गया, तो South तो नीचे होती है, नीचे की तरफ गया। ठीक है, then he turns towards left. तो अब आप देखो, जब आप South पे गए तो आपका left किधर होगा, आपका left इधर होगा। ठीक है ना, जब आप नीचे की तरफ देख रहे हो तो आपका left इधर है और आपका राइट इधर है। ठीक है, तो वो गया left में गया। ठीक है, and travels for some distance, after that, after that he turns right. अब देखो वो इस तरफ, इस तरफ है, इस direction में है, तो क्या हो गया, इसका राइट किधर हो गया, इसका राइट हो गया इधर हो गया। ठीक है, और and move certain distance, at last he turns left. अब ये देखो ये नीचे की तरफ जा रहा है, South की तरफ जा रहा है, और left कहाँ पे होगा इसका, हमको हमने पहले ही देख लिया, इसका left होगा इस तरफ। ठीक है, जब आप नीचे की तरफ South की तरफ देख रहे हो तो आपके left में क्या होती है, आपके left में East direction होती है। ठीक है, and travels again for some distance, now in which direction is he moving. ठीक है, तो यहाँ पे वो किस direction में मूव कर रहा है, और ये direction कौन सी होती है, ये direction तो East है। ठीक है, तो ये East की तरफ मूव कर रहा है, तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा सी। ठीक है, तो इसका आंसर तो आ गया। और एक चीज, एक और क्वेश्चन हो सकता है कि वो अपने स्टार्टिंग पॉइंट से, स्टार्टिंग पॉइंट ये है, ठीक है, अब वो अपने स्टार्टिंग पॉइंट से किस direction में है, तो ये देखो इस तरफ से ये वाली direction कौन सी हो गई, ठीक है, ये वाली direction हो गई South East. ठीक है ना, तो ये वाली direction ये वाली हो गई। ठीक है, तो ऐसा क्वेश्चन भी आएगा कि अब, अब वो अपनी इनिशियल पोजीशन से, स्टार्टिंग पॉइंट को हम इनिशियल पोजीशन भी बोलते हैं, ठीक है, तो अब वो अपनी इनिशियल पोजीशन से किस डायरेक्शन में है, वो अपनी इनिशियल पोजीशन से South East direction में है। ठीक है, तो इस तरीके से आपने ये भी पता कर लिया। और ये क्वेश्चन तो यही था कि वो किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, ये हमने देख ही लिया कि East direction में मूव कर रहा है। तो आपको बस ये चीज ध्यान रखना है कि अगर आप South में जा रहे हो तो आपका लेफ्ट किधर होगा, इधर होगा East की तरफ, आपका राइट West की तरफ होगा। ठीक है, और अगर आप East में जा रहे हो तो आपका लेफ्ट किधर होगा, इधर होगा North की तरफ। ठीक है, और आपका राइट क्या होगा, South की तरफ होगा। ठीक है, आप अगर North में जा रहे हो तो आपका लेफ्ट किधर होगा, इस तरफ होगा, West की तरफ, और आपका राइट किधर होगा, East की तरफ होगा। ठीक है, और अगर आप West direction में जा रहे हो तो आपका लेफ्ट किधर होगा, इधर होगा, South की तरफ। ठीक है, और आपका राइट किधर होगा, North की तरफ। तो ये बहुत इजी चीजें हैं और बहुत बेसिक चीजें हैं। ये सब चीजें अगर आप ध्यान रखोगे तो आप Direction Sense Test के जो क्वेश्चंस हैं उसमें कभी गलती नहीं करोगे। और एक चीज हम नहीं भूलनी है कभी भी कि जब भी क्वेश्चन को करना है शुरू में हमें ये ऊपर जो मैप बनाया गया है ना डायरेक्शंस, ये लिख लो। ठीक है, तो ये लिख लोगे तो अगर आप गलती की पॉसिबिलिटी होगी भी तो वो नहीं रहेगी। ठीक है, तो ये आपका था Reasoning का questions. So that is it for this lecture. Thank you.